नमस्कार, कैसे हैं आप सब? मैं आकाश देशवाल एक बार फिर आपके सामने हाजिर हूं नई वीडियो लेकर। ये वीडियो है फहीम मचमच की बची हुई कहानी पर। अगर आप सीधे इस वीडियो पर हैं तो ऊपर फहीम पर बने पार्ट वन की वीडियो का लिंक होगा, जा वहां जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। पहले पार्ट में हमने फ़हीम को लेकर बताया था कि कैसे वो डी कंपनी से जुड़ता है और उनके गैरकानूनी धंधों को संभालता है और छोटा शकील का देखते ही देखते खास बन जाता है। अब उसे डी कंपनी दुबई बुलाती है, लेकिन एयरपोर्ट पर पुलिस उसे गिरफ्तार कर लेती है। तभी डी कंपनी उसे छुड़ाने के लिए बहुत सारे पैसे लोगों में बांटती है, देती है या फिर यूँ कहें कि अधिकारियों को खरीदती है, लेकिन उसे जेल से बाहर निकालने में वो कामयाब हो जाती है। इसके बाद वो दुबई जाता है, लेकिन वहाँ भी मुंबई पुलिस उसका पीछा नहीं छोड़ती। पुलिस उसे दबोचने का प्लान बना ही रही थी कि डी कंपनी उसे दुबई से कराची बुला लेती है। कहते हैं यहाँ डी कंपनी ने फ़हीम को पूरी तरीके से बसाया था, उसे छोटा शकील के घर के पास एक घर लेकर दिया और उसकी सिक्योरिटी के लिए भी कुछ लोग रखे थे। अब वो समय था जब डी कंपनी के ज़्यादातर धंधे पाकिस्तान में ही चलते थे। फ़हीम भी डी कंपनी के कहने पर दशकों तक छिपा रहा, लेकिन मुंबई पुलिस लगातार उसकी धरपकड़ की कोशिश में थी और उसे लेकर कोई भी सुराग पुलिस के हाथ नहीं लग रहा था। कहा तो यह भी जाता है कि फहीम मचमच भारतीय इंटेलिजेंस को कई बार चकमा देकर दुबई भी गया था। अब कई सालों तक पुलिस को उसकी कोई खबर नहीं लगी। कहते हैं कि फ़हीम ने एक बार एक महिला कार्यकर्ता को जान से मारने की धमकी दी थी, यहां तक कि उस महिला के ठिकाने तक अपने शूटर भी भेज दिए थे, लेकिन जिससे पहले शूटर अपना काम करते पुलिस ने उन सभी को धर दबोचा। अब सभी गिरफ्तार कर लिए गए। फिर 2020 में मुंबई एंटी extortion सेल ने वर्सोवा में एक करीमा शाह उर्फ करीमा आपा नाम की महिला को गिरफ्तार कर लिया। मुंबई पुलिस ने बताया कि यह महिला हथियारों की सप्लाई करती है और जब इसके घर की तलाशी हुई तो पुलिस को भारी मात्रा में गोला बारूद बरामद हुआ था। फिर 2020 में ही Mumbai police anti extortion cell ने फहीम मचमच के तीन शूटर विनोद गायकवाड़, फजलुर रहमान और मोहम्मद यूसुफ शाह को गिरफ्तार कर लिया। इन तीनों के पास से पुलिस ने वे हथियार बरामद किए जो उन्हें करीमा शाह ने मुहैया कराए थे। ये तीनों साउथ मुंबई के बिल्डरों से वसूली किया करते थे। वहीं करीमा शाह अपने धंधे में किसी भी तरह का कंपटीशन नहीं चाहती थी और ना ही कोई किसी तरीके का डिस्टर्बेंस, तो इसके लिए उसने फहीम मचमच से मदद ली और उसकी मदद से जो भी उसके धंधे में आड़े आया उसने उसे रास्ते से हटवा दिया। अब करीमा बेहद चालाक महिला थी। कहते हैं कि ये तीनों शूटर फहीमा के कहने पर उसके दुश्मनों को घाटकोपर में ठोकने वाले थे, तो वहीं फहीम करीमा अपने ऊपर लगे पहले केसेस में आत्मसमर्पण करने वाली थी ताकि ये जो लोग थे जिनको शूटर मारने वाले थे उनका इल्ज़ाम इसके ऊपर ना लगे। लेकिन इस कांड के पहले ही पुलिस उन सभी शूटरों को गिरफ्तार कर लेती है और पुलिस उसके प्लान पर पूरी तरीके से पानी फेर देती है। करीमा पर 20 से ज़्यादा मुकदमे हत्या, हत्या के प्रयास, फिरौती जैसे मामलों में दर्ज थे। कहते हैं कि फहीम मचमच के द्वारा फिरौती मांगने के लिए व्यापारियों के पास इतने ज़्यादा कॉल आते थे कि उनका कोई हिसाब नहीं था। अब इसी का फ़ायदा छोटे लोकल गुंडों ने भी उठाया और फहीम के नाम पर इंटरनेट कॉल करके कई व्यापारियों से पैसे मांगने शुरू कर दिए। जब भी फहीम कहीं जाता था तो उसके साथ हथियारबंद बॉडीगार्ड चला करते थे। अब बिग बॉस कंटेस्टेंट 11 जो ग्यारहवा सीजन था उसका एक कंटेस्टेंट था जुबेर खान, इसको तो आपको पता ही होगा। उसे लेकर यह भी कहा गया है कि इसके फहीम मचमच के साथ लिंक है। अब इसका अंदेशा तब लगा जब उसने 2018 में एक शबनम शेख नाम की महिला से एक करोड़ की फिरौती ली और ये फिरौती उसने फहीम के कहने पर ली थी। वहीं जब शबनम ने इसकी कंप्लेन की तो शबनम को पाकिस्तान के नंबरों से धमकी भरे कॉल आने शुरू हो गए। तब पुलिस हैदराबाद से अमीन हैदर, मिर्जा और अबरार को गिरफ्तार करती है। अब ये गिरफ्तारी हुई थी शबनम शेख के केस में। पकड़े गए तीनों शूटरों ने कबूला था कि उन्हें शबनम शेख को मारने के लिए हायर किया गया है। पुलिस ने उनके पास से पिस्टल भी बरामद की थी। तभी क्राइम ब्रांच के एक ऑफिसर ने जुबेर खान को लेकर हैरान करने वाले खुलासे किए। उन्होंने बताया कि जुबैर के कहने पर फहीम मचमच ने शूटरों की भर्ती ऑनलाइन शुरू कर दी थी। अब इन्हीं सब के चलते और शबनम केस के को देखते हुए पुलिस जुबेर खान को भी गिरफ्तार कर लेती है। तभी जून 2021 में आखिरी दिनों में घाटकोपर के एक व्यापारी को धमकी भरा फोन आता है जिसमें उससे रुपयों की डिमांड की जाती है। अब उस व्यापारी ने इसकी कंप्लेन पुलिस में की। आ, फोन करने वाले ने अपने आप को फहीम मचमच बताया था। अब पुलिस ने भी उस कॉल को लेकर छानबीन शुरू की। पुलिस ये जानना चाहती थी क्या सही में ये कॉल फहीम मचमच की तरफ से किया गया है या फिर कोई उसका नाम लेकर व्यापारी को धमका रहा है। अब जब इन पुलिस इन सब की छानबीन कर रही थी तो पुलिस को खबर मिलती है कि फहीम मचमच की मौत हो गई है। अगस्त 2021 में कोरोना के चलते उसे कराची के अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां उसकी मौत हो गई। अब ये खबर तब पुख्ता हुई जब मुंबई पेरूलेन में रह रहे उसके रिश्तेदारों को ये खबर पहुंचाई गई। लेकिन छोटा शकील का फहीम की मौत पर कुछ और ही कहना था। छोटा शकील ने बताया कि फहीम की मौत कोरोना के चलते नहीं बल्कि साउथ अफ्रीका में हार्ट अटैक के वजह से हुई है। अब चाहे कोरोना के चलते हुई हो या फिर हार्ट अटैक से, ये खबर पुलिस के लिए चैन की सांस साबित हुई थी। अब फहीम के ऊपर मुंबई और गुजरात में दो दर्जन से ज़्यादा मामले दर्ज थे। तो ये थी फहीम मचमच की कहानी। उम्मीद करते हैं आपको ये स्टोरी पसंद आई होगी। स्टोरी को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलना और हाँ, सब्सक्राइब तो कर ही देना।